जुलाय का महिना यानि मौनसुन का महिना बारिश का महिना बिते कुछ दिन प्राकृतिक आपदाओं के कारण चिंता और परेशानी से भरे रहे हैं। यमुना समेत कई नदियों में बार से कई इलाकों में लोगों को तकलीफ उठाने पड़ी हैं। पहडी इलाकों में भुस्खलन की घटनाएं भी हुई हैं। इसी दवरान देश के पस्चिम हिस्से में कुछ समय पूर्व गुजरात के इलाकों में बीपर जॉय साइक्लोन भी आया। लेकिन साथियों इन आपदाओं के बीच हम सब देश वास्वे ने फिर दिखाया है कि सामोहिक प्रयास की ताकत क्या होती है। स्थानिय लोगों ने, हमारे एंडियारब के जवानों ने, स्थानिय प्रशाशन के लोगों ने दिन रात लगा कर ऐसी आपदाओं का मुकाबला किया है। किसी भी आपदा से निपटने में हमारे सामर्थ और समसाधनों की भूमिका बड़ी होती है। लेकिन इसके साथ ही हमारी सम्वेदन सिल्ता और एक दूसरे का हाथ थामने की भावना उतनी ही एहम होती है। सर्वजन हिताय की यही भावना भारत की पहचान भी है और भारत की ताकत भी है। साथियों, बारिस का यही समय व्रुक्षा रोपन और जल सवरक्षन के लिए भी उतना ही जरूरी होता है। आजादी की अमरुद महोत्षों के दरवान बने 60,000 से ज्यादा अमरुद सर्ववरों में भी रोणक बढ़ गई है। अभी 50,000 से ज्यादा अमरुद सर्ववरों को बनाने का काम चल भी रहा है। हमारे देश्वासी पूरी जागरुकता और जिम्मेदारी के साथ जल सवरक्षण के लिए नए नए प्रयास कर रहे हैं। आपको याद होगा कुछ समय पहले मैं MP के शडूल गया था। वहां मेरी मुलाकात पकरिया गाउं के आदिवसी भाई भेनों से हुई थी। वहीं पर मेरी उनसे प्रक्रती और पानी को बचाने के लिए भी चर्चा हुई थी। अभी मुझे पता चला है कि पकरिया गाउं के आदिवासी भाई भेनों ने इसे लेकर काम भी शुरू कर दिया है। यहां प्रशासन की मदद से लोगों ने करी सों कुओं को वाटर रिचार्ट सिस्टिम में बदल दिया है। बारिस का पानी अब इन कुओं में जाता है और कुओं से ये पानी जमिन के अंदर चला जाता है। इससे इलागे में भू जलस्तर भी धिरे धिरे सुधरेगा। अब सभी गाउवालों ने पूरे ख्षेत्र के करीब करीब आंट सो कुए को रिचार्ट के लिए उप्योग में लाने का लक्ष बनाया है। ऐसी ही एक उत्सावर्दक खबर यूपी से आई है। कुछ दिन पहले उत्तर प्रदेश में एक दिन में तीस करोड पैड लगाने का रेकॉर्ड बनाया गया है। इस अभियान के शुरुवात राज्य सरकार ने की उसे पूरा वहां के लोगों ने किया। ऐसे प्रयास जन भागीदारी के साथ साथ जन जागरण के भी बड़े उदारण है। मैं चाहूंगा कि हम सब भी पैड लगाने और पानी बचाने के इन प्रयासों का हिस्सा बने। मेरे प्यारे देशभाचियों, इस समय सावन का पवित्र महिना चल रहा है। सदास्यु महदेव की साधना आरात्ना के साथ ही सावन हर्याली और खुश्यों से जुड़ा होता है। इसलिए सावन का अध्यात्मिक के साथ ही सांस्कृतिक द्रश्टिकोंड से भी बहुत महत्परा है। सावन की जूले, सावन की महदी, सावन के उत्सव यानि सावन का मतलब ही आनंद और उल्लास होता है। साथियों, हमारी इस आस्था और इन परंपराओं का एक पक्ष और भी है। हमारे ये पर्व और परंपराएं हमें गतिशिल बनाते हैं। सावन में सीव आराधना के लिए कितने ही भक्त कावड यात्रा पर निकलते हैं। सावन की वज़े से इन दिनों बारा जोतर लिंगों में भी खूब सरद्धालू पहुंच रहे हैं। आपको ये जानकर भी अच्छा लगेगा कि बनारस पहुंचने वाले लोगों की संख्या भी रिकॉर्ड तोड रही है। अपकाशि में हर साल दस करोड से भी जादा परियतक पहुंच रहे हैं। अयुद्या, मतुरा, उज्जेन जैसे तिर्थों पर आने वाले स्रद्धालूं की संख्या भी तेजी से बढ़ रही है। इससे लाखों गरीबों को रोजगार मिल रहा है। उनका जीवन यापन हो रहा है। ये सब हमारे सांसकृतिक जन जागरण का परणाम है। इसके दर्शन के लिए अब तो पूरी दुनिया से लोग हमारे तिर्थों में आ रहे हैं। मुझे ऐसे ही दो अमेरिकन दोस्तों के बारे में पता चला है जो कैलिफोनिया से यहां अमरनात यात्रा करने आये थे। इन विदेशी महमानों ने अमरनात यात्रा से जुड़े स्वामी विवेकानन के अनुभावों के बारे में कहीं सुना था। उससे उन्हें इतनी प्रिणा मिली कि खुद भी अमरनात यात्रा करने आ गए। यही से भगवान भोले नात का आशिरवाद मानते हैं। यही भारत की खास्यत है कि सबको अपनाता है, सबको कुछ न कुछ देता है। ऐसी ही एक फ्रेंच मुल्की महिला है सारलोट शोपा। बीते दिनों जब मैं फ्रांस गया था तो इन से मेरी मुलाकात हुई थी। सारलोट शोपा एक योगा प्रक्टिशनर है, योगा टीचर है और उनकी उम्र सो साल से भी ज़्यादा है, वो सेंचरी पार कर चुकी है। वो पिछले चालिस साल से योग प्रक्टिश कर रही है, वो अपने स्वास्त और सो साल की इस आयू का स्रे योग को ही देती है, वो दुनिया में भारत के योग विज्ञान और इसकी ताकत का एक प्रमुक चहरा बन गई है, इनसे हर किसी को सिखना चाहिए। हम न केवल अपनी विरासत को अंगीकार करें, बलकि उसे जिम्मेदारी के साथ विश्व के सामने प्रस्तूत भी करें। और मुझे खुशी है कि ऐसा ही एक प्रयास इन दिनों उज्जेन में चल रहा है। यहां देश भर के 18 चित्रकार, पुराणवपर आधारित, आकर्सक चित्रकथाएं बना रहे हैं। यह चित्र, बुंदी शैली, नातद्वारा शैली, पहाडी शैली और अपभ्रोशन शैली जैसी कई विशिष्ट शैलियों में बनेंगे। इन्हें उज्जेन के त्रिवेडी संग्राले में प्रदर्शित किया जाएगा। यानि कुछ समय बाद जब आप उज्जेन जाएंगे, तो महाकाल, महालोक के साथ साथ एक और दिव्यस्थान के आप दर्शन कर सकेंगे। साथ्यों, उज्जेन में बन रही इन पेंटिंग्स की बात करते हुए, मुझे एक और अनोखी पेंटिंग की आद आ गई है। ये पेंटिंग राजकोट के एक आर्टिस्ट प्रभाद सिंग मोडभाई बरहाड जी ने बनाई थी। ये पेंटिंग छत्रपति वीर सिवाज महाराज के जीवन के एक प्रसंग पर आधारी थी। आर्टिस्ट प्रभाद बाई ने दर्शाया था कि छत्रपती सिवाजी महराज राज्या विशेक के बाद अपनी कुल्देवी तुल्जा माता के दर्शन करने जा रहे थे तो उस समय क्या माहोल था अपनी परंपराओं अपनी धरोरों को जीवन्त रखने के लिए हमें उन्हें सहजना होता है उन्हें जीना होता है उन्हें अगली पीजी को सिखाना होता है मुझे खुशी है कि आज इस दिशा में अनेकों प्रयास हो रहे हैं मेरे प्यारे देश्वास्यों कई बार जब हम ecology, flora, phona, biodiversity जैसे सब्द सुनते हैं तो कुछ लोगों को लगता है कि ये तो specialized subject है इनसे जुड़े expert के विशय हैं लेकिन ऐसा नहीं है अगर हम बाकई प्रक्रति प्रेम करते हैं तो हम अपने छोटे छोटे प्रयासों से भी बहुत कुछ कर सकते हैं तमिल्नाडु में बाड़ा बल्ली के एक साथी है सुरेष रागवन जी रागवन जी को painting का शोक है आप जानते हैं painting कला और केनवास से जुड़ा काम है ये पेड़ पौंधों और जीव जंतों की जानकारी को समरक्षित करेंगे वो अलग-अलग फ्लोरा और फोना की पेंटिंग्स बना कर उनसे जुड़ी जानकारी का करते हैं वो अब तक दर्जनों ऐसी चिडियाओं की पशुओं की और शीट्स की पेंटिंग्स बना चुके हैं जो विलुप्त होने की कगार पर है कला के जरिये प्रकृति की सेवा करने का युधारन वाकई अध्भूत है मेरे प्यारे देश वाचियों आज मैं आपको एक और दिल्चस्प बात भी बताना चाहता हूं कुछ दिन पहले सोशल मिडिया पर एक अधभूत क्रेज दिखा अमेरिका ने हमें सो से जान्दा दुरलब और प्राचिन कलाकृतियां वापस लवटाई हैं इस खबर के सामन मेरे आने के बाद सोशल मिडिया पर इन कलाकृतियों को लेकर खूप चर्चा हुई युवाओं में अपनी विरासत के प्रति घर्व का भाव दिखा भारत लवटी ये कलाकृतियां डाई हजार साल से लेकर डाई सो साल तक पुरानी हैं आपको यह भी जानकर खुशी होग कि इन दुरलब चीजों का नाता देश के अलग-अलग शेत्रों से हैं ये टेरकोटा, स्टोन, मेटल और लकडी के इस्तमाल से बनाई गई हैं इन में से कुछ तो ऐसी हैं जो आपको आश्री से भर देगी आप इने देखेंगे तो देखते हैं रह जाएंगे इन में ग्यारवी सताब्दी का एक खुब सुरत सेंड, स्टोन, स्कल्प्चर भी आपको देखने को मिलेगा इन्रुत्य करती हुई एक अफसरा की कलाकरती हैं जिसका नाता मध्यप्रदेश से हैं चोल, यूग की कई मुर्तियों भी इन में सामिल हैं देवी और भगवान मुर्गन की प्रतिमाय तो बाहरवी सताब्दी की है और तमिल नाडु की वैभव साली संस्कृति से जुड़ी है भगवान गणेश की करीब एक हजार वर्ष पुरानी कांसे की प्रतिमा भी भारत को लवटाई गई हैं ललितासन में बैठे उमा महेश्वर की एक मुर्ति ग्यारवी सताब्दी की बताई जाती है जिसमें वे दोनों नंदी परासिन है पत्थरों से बनी जैन तिर्थरकरों की दो मुर्तियां भी भारत वापिस आई हैं बागवान सुर्यदेव की दो प्रतिमा भी आप मन मोलेंगी इन में से एक सैंस्टोन से बनी है वापस लोटाई गई चीजों में लकडी से बना एक पैनल भी है जो समुद्र मन्थन की कथा को सामने लाता है सोलवी सत्रवी सदी के इस पैनल का जुडाव दक्षिन भारत से हैं साथियों यहां मैंने तो बहुत कभी नाम दिये हैं जब की देखे तो यह लिस्ट बहुत लंबी है मैं अमरीकी सरकार का हभार करना चाहूंगा जिनोंने हमारी इस बहुमुली विरासत को लोटाया है 2016 और 2021 में भी जब मैंने अमेरिका की आतरकी थी तब भी कई कलाकुर्तिया भारत को लोटाई गई थी मुझे विश्वास है कि ऐसे प्रयासों से हमारी सांसकूर्तिक धरोहरों की चोरी रोकने को इस बात को ले करके देश भर में जागरूत्ता बढ़ेगी इससे हमारी समर्द्य विरासत से देश्वास्यों का लगाओ भी और गहरा हुगा मेरे प्यारे देश्वास्यों देव भूमी उतराखन की कुछ माताओं और बहनों ने जो पत्र मुझे लिखे हैं वो भावुक कर देने वाले हैं उन्होंने अपने बेटे को अपने भाई को खूब सारा आश्रवात दिया है उन्होंने लिखा है कि उन्होंने कभी कलपना भी नहीं की थी कि हमारी सांसकुर्दिक धरोह रहा भोजपत्र उनकी आजिविका का साधन बन सकता है आप सोच रहे होंगे कि या पुरा माजरा है क्या साथ्यों तो मुझे ये पत्र लिखे हैं चमोली जिले की नीती माना गाटी की महला उने ये वो महला हैं जिन्होंने पिछले साल अक्तूबर में मुझे भोज पत्र पर एक अनूठी कलाकुरती भेंट की थी ये उपहार पाकर मैं भी बहुत अभिभूत हो गया आखिर हमारे हाँ प्राचीन कार्ट से हमारे शास्त्र और ग्रंत इनी भोज पत्रों पर शहजे जाते रहे हैं महाभारत भी तो इसी भोज पत्र पर लिखा गया था आज देव भूमी की ये महलाए इस भोज पत्र से बेहद ही सुन्दर सुन्दर कलाकृतिया और स्मृति चिन बना रही है माना गाउं की यात्रा के दोरान मैंने उनके इस यूनिक प्रयास की सरहना की थी मैंने देव भूमी आने वाले परियत्रकों से अपील की थी को यात्रा के दोरान जादा से जादा लोकल प्रोडक्स खरीदे इसका वहाँ बहुत असर हुआ है आज बोज पत्र के उत्पादों को यहां आने वाले तिरस्यात्री काफी पसंद कर रहे हैं और इसे अच्छे दामों पर खरीद भी रहे हैं बोज पत्र की है प्राचिन विरासत उत्राखन की महिलाओं के जीवन में खुशाली के नए-नए रंग भर रही है मुझे यह जानकर भी खुशी हुई है कि बोज पत्र से नए-ने प्रोडक्ट बनाने के लिए राज सरकार महिलाओं को ट्रेनिंग भी दे रही है राज सरकार ने बोज पत्र की दुर्लब पजात्यों को समरक्षित करने के लिए भी अभ्यान शुरू किया है जिन खेत्रों को कभी देश का आखरी छोर माना गया था उन्हें अब देश का प्रथम गाउं मानकर विकास हो रहा है यह प्रयास अपनी परंपरा और संस्कृति को संजोने के साथ आर्थिक तरक्री का भी जर्या बन रहा है मेरे पहरे देश भात्षियों मन की बात में मुझसे इस बार काफी संख्या में ऐसे पत्र भी मिले हैं जो मन को भूत ही संतोस देते हैं यह चिठी उन मुस्लिम महलाओं ने लिखी हैं जो हाल ही में हज यात्रा करके आई हैं उनकी यात्रा कई माइनों में बहुत खास हैं यह वो महलाएं हैं जिनों ने हज की यात्रा बिना किसी पूरुस सहयोगी या महरम के बिना पुरी की हैं और यह संख्या सोपचास नहीं बलकी चार हजार से जादा है यह एक बड़ा बड़लाव है पहले मुस्लिम महलाओं को बीना महरम हज करने की इजाजत नहीं थी मैं मन की बात के माध्यम से सौधी अरब सरकार का भी रदय से आभार व्यक्त करता हूँ बिना महरम हज पर जा रही महलाओं के लिए खास तौर पर विमेन कोडिनेटर्स नियुक्ति की गई थी साथियों बीते कुछ वर्सों में हज पॉलिस में जो बडलाव किये गए हैं उनकी भरपूर सराना हो रही है हमारी मुस्लिम माताओं और बहनों ने इस बारे में मुझे काफी कुछ लिखा है अब ज्यादा से ज्यादा लोगों को हज पर जाने का मौका मिल रहा है हज यात्रा से लोटे लोगों ने विशेशकर हमारी माताओं बहनों ने चिठ्थी लिखकर जो आशिरवात दिया है वो अपने आप में बहुत प्रेड़क है मेरे प्यारे देशवासियों जम्मू कश्मीर में मुझेकल नाइट्स हो हाई एल्टिटूड में बाइट रेलीज हो चन्रिगड के लोकल क्लब हो और पंजाब में धेर सारे स्पॉर्ट्स ग्रुप्स हो यह सुनकर लगता है एंटर्टेन्मेंट की बात हो रही है एडवेंचर की बात हो रही है लेकिन बात कुछ और है यह आयोजन एक कॉमन कॉज से भी जुड़ा हुआ है और यह कॉमन कॉज है ड्रग्स के खिलाब जागरुकता अभ्यान जम्मू कश्मीर के युवाओं को ड्रग्स से बचाने के लिए कई इनोवेटिव प्रयात देखने को मिले हैं यहां मुजिकल नाइट बाइक रेली जैसे कारिकम हो रहे हैं चन्रिगर में इस मैसेज को स्प्रेड करने के लिए लोकल क्लब्स को इससे जोड़ा गया है वे इने बादा क्लब्स कहते हैं बादा या नहीं विक्टरी अगेंस्ट ड्रग्स एब्यूस पंजाब में कई स्पोर्ट्स ग्रूप्स भी बनाए रहे हैं जो फिटनेस पर ध्यान देने और नशा मुक्ति के लिए एवर्नेस केंपेंच चला रहे हैं नशे के खिलाप अभ्यान में युवाओं की बढ़ती भागीदारी बहुत उत्सा बढ़ाने वारी हैं यह प्रयास भारत में नशे के खिलाप अभ्यान को बहुत ताकत देते हैं हमें देश की भावी पीडियों को बचाना है तो उन्हें ड्रक्स से दूर रखना ही होगा इसी सोच के थाथ 15 अगस्त 2020 को नशा मुक्त भारत अभ्यान की शुर्वान की गई थी इस अभ्यान से 11 करोड से जादा लोगों को जोड़ा गया है दो हपते पहले ही भारत ने ड्रक्स के खिलाप बहुत बड़ी कारिवाई की है ड्रक्स की करीब डेड़ लाख किलो की खेप को जब्त करने के बाद उसे नश्ट कर दिया गया है भारत ने 10 लाख की किलो ड्रक्स को नश्ट करने कानों का रिकॉर्ड भी बनाया है इन ड्रक्स की कीमत 12,000 करोड रुपे से भी जादा थी मैं उन सभी की सरहना करना चाहूँगा जो नश्ट मुक्ति के इसे नेक अभ्यान में अपना योगदान दे रहे हैं नश्ट की लत्थ न सिर्परिवार बलकि पूरे समाज के लिए बड़ी परिशानी बन जाती है ऐसे में यह खत्रा हमेशा के लिए खत्म हो इसके लिए जरूरी है कि हम सब एक जुट होकर इस दिशा में आगे बड़े मेरे प्यारे देश वांचियों जब बात ड्रक्स और युवाद पीडी की हो रही है तो मैं आपको मद्य प्रदेश के एक inspiring journey के बारे में भी बताना चाहाँ हूँ यह inspiring journey है मिनी ब्राजिल की आप सोच रहे होंगे कि मद्य प्रदेश में मिनी ब्राजिल कहां से आ गया यही तप्पिष्ठ है MP के शडल में एक गाउँ है विचारपूर विचारपूर को मीनी ब्राजिल कहा जाता है मीनी ब्राजिल इसलिए क्योंकि ये गाउं आज फुटबॉल के उभरते सितारों का गड़ बन गया है जब कुछ हपते पहले मैं शड़ोर गया था तो मेरी मुलाकात वहाँ ऐसे बहुत सारे फुटबॉल खिलाडियों से हुई थी मुझे लगा कि इस बारे में हमारे देश वाज़ों को और खास कर युवा साथ्यों को जुरूर जानना चाहिए साथ्यों विचारपूर गाउं के मीनी ब्राजिल बनने की यात्रा दो ढ़ाई दसक पहले शुरू हुई थी उस दौरान विचारपूर गाउं अवैद सराप के लिए बदनाम था नशे की गिर्प्त में था इस माहोल का सबसे बड़ा नुक्सान यहां के युवाओं को हो रहा था एक पूरवर नेशनल प्लेयर और कोच रईस एहमत ने इन युवाओं की प्रतिभा को पहचाना रईस जी के पास संसाधन जाता नहीं थे लेकिन उन्होंने पूरी लगन से युवाओं को फुटबॉल सिखाना शुरू किया कुछ साल के भीतर ही यहां फुटबॉल इतनी पॉपिलर हो गई कि विचारपूर गाउं की पहचान ही फुटबॉल से होने लगी अब यहां फुटबॉल क्रांति नाम से एक प्रोग्रेम भी चल रहा है इस प्रोग्राम के तहट इवाओं को इस खेल से जोड़ा जाता है और उन्हें ट्रेनिंग दी जाती है ये प्रोग्राम इतना सफल हुआ है कि विचार पूर से नेशनल और स्टेट लेवल के 40 से ज़्यादा खिलाडी निकले हैं ये फुटबल क्रांती अब धीरे धीरे पूरे शेत्र में फेल रही है सहडोल और उसके आसपास के काफी बड़े इलाके में 1200 से ज़्यादा फुटबल क्लब बन चुके हैं यहां से बड़ी संख्या में ऐसे खिलाडी निकल रहे हैं जो नेशनल लेवल पर खेल रहे हैं फुटबल के कई बड़े पुर्व खिलाडी और कोच आज यहां युवाओं को ट्रेनी दे रहे हैं आप सोचिए एक आदिवासी इलाका जो अवैद सराब के लिए जाना जाता था नर्शे के लिए बननाम था वो अब देश की फुटबल नर्शरी बन गया है इसलिए तो कहते हैं जहां चाह वहाह राद हमारे देश में प्रतिभाओं की कमी नहीं है जरूरत है तो उन्हें तलास ने की और तराश ने की इसके बाद यही युवाद देश का नाम रोशन भी करते हैं और देश की विकास को दिशा भी देते हैं मेरे प्यारे देश्वास क्यों आजादि के 75 साल पूरे होने के अवसर पर हम सभी पूरे उत्सा से अमरित महोत्सों मना रहे हैं अमरित महोत्सों के दोरान देश में करीब करीब दो लाग कारकमों का आयोजन किया गया है ये कारकम एक से बढ़कर एक रंगों से सजे थे विविदता से भरे थे इन आयोजनों की एक खुबसूर्ती ये भी रही कि इन में रिकार्ड संख्या में युवाओं ने हिस्सा लिया इस दोरान हमारे युवाओं को देश की महान विभुतियों के बारे में बहुत कुछ जानने को मिला पहले कुछ महिनों की बात करें तो जन भागीदारी से जुड़े कई दिल्चस्प कारकम देखने को मिले ऐसा ये कारकम था दिव्यांग लेखकों के लिए राइटर मिट का आयोजन इसमें रिकॉर्ड संख्या में लोगों की सहभागीता देखी गई वहीं आन्द प्रदेश के तिरुपती में राष्ट्रियस संस्कृत संबिलन का आयोजन हुआ हम सभी जानते हैं कि हमारे इतिहास में कीलों का फोर्स का कितना महत्व रहा है इसी को दर्साने वाली एक केमपेंग कीले और कहानिया यानि फोर्ट से जुड़ी कहानिया भी लोगों को खुब पसंद आईगी साथियों आज जब देश में चारों तरब अमरित महत्व की गुंज है 15 अगस्त पास ही है तो देश में एक और बड़े अभ्यान की शुरूआत होने जा रही है शहीद वीर विरांगनाओं को सनमान देने के लिए मेरी माटी मेरा देश अभ्यान शुरू होगा इसके तहट देश भर में हमारे अमर बलिदानियों की स्मुरूति में अनेक कारकम आयुजित होंगे इन विभूतियों की स्मुरूति में देश की लाखो ग्राम पंचायतों में बिशेष शिला लेग भी स्थापित किये जाएगे इस अभ्यान के तहट देश भर में अम्रित कलस यात्रा भी निकाली जाएगी देश के गाउं गाउं से कौने कौने से पचतर सो कलसों में मिट्टी लेकर ये अम्रित कलस यात्रा देश की राजधानी दिल्ली पहुँचेगी ये यात्रा अपने साथ देश के अलग-अलग हिस्सों से पाउधे लेकर भी आएगी 75 सो कलस में आई माटी और पाउधों से मिलाकर फिर नेशनल बॉर मेमोलेर के समीट अमरितवाटिका का अंधिरमान किया जाएगा ये अमरितवाटिका एक भारत स्वेष्ट भारत का भी बहुती भव्य प्रतिक बनेगी मैंने पिछले साल लाल किले से अगले 25 वर्षों के अमरितकाल के लिए पंच प्राण की भात की थी मेरी माटी मेरा देश अभ्यान में हिस्सा लेकर हम इन पंच प्राणों को पुरा करने की सपत भी लेंगे आप सभी देश की पवित्र मिट्टी को हाथ में लेकर सपत लेते हुए अपनी सेल्फी को you are.gov.in पर जरूर अप्लोड करें पिछले वर स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर हर गर तिरंगा भ्यान के लिए जज़ापुरा देश एक साथ आया था वैसे ही हमें इस बार भी फिर से हर गर तिरंगा फैराना है और इस परंप्रा को लगातार आग्य बढ़ाना है इन प्रयासों से हमें अपने कर्तवियों का बोध होगा देश की आज़ादी के लिए दिये गए असंख्य बलिदानों का बोध होगा आज़ादी के मुल्य का एसास होगा इसलिए हर देशवासी को इन प्रयासों से जुरूर जुड़ना चाहिए मेरे प्यारे देशवासीों मन की बात में आज बस इतना ही अब कुछी दिनों में हम 15 आगस्त आज़ादी का ये महान परव का हिस्सा बनेंगे देश की आज़ादी के लिए मरमिटने वालों के हमेशा याद रखना है हमें उनके सपनों को सच करने के लिए दिन रात महनत करनी है और मन की बात देश वाच्चों की इसी महनत को उनके सामूही प्रयासों को सामने लाने का ही एक माध्यम है अगली बार कुछ नए विश्रों के साथ आपसे मुलाकात होगी बहुत तो धन्यवाद नमस्कार